आपका स्वागत है टार्गेट सरकारी नौकरी चैनल पर मैहर शादली उत्रप्रदेश प्रात्मिक सिक्षक भरती सूपर्टेट परिक्षा के लिए सिक्षड कॉशल टेचिंग स्किल में आज का जो टॉपिक हम डिस्कुस करेंगे वो है समावेशी सिक्षा इंक्लूसिव ए चले तो अपने टॉपिक को शुरू करते हैं बहुत ही आसान भाषा में इस टॉपिक को भी हम कंप्लीट करेंगे अगर हम बात करें एक परिवार की उस परिवार में बच्चे हो सकते हैं ठीक है अगर हम बात करें एक गाउं की बहुत सारे परिवार महाँ पर होंगे अगर पेसे आर्थिक दिरस्टी से पिष्डे बालत हो सकते हैं तो कोई मंद-fürध्धी का बालत भी आपको मिल सकता है कुछ नॉर्मल बच्चे आपको मिल सकते हैं तो आपने देखा हुआ एक समाज में भाती-भाती प्रकार के अलग-अलग प्रकार के बच्चे देखने को मिलते हैं तो जितने प्रकार के बच्चों के बारे में हमने यहाँ पर जिक्र किया है इन सब के साथ में एक जैसा विवार करें इन सब को बिना भेदभाव के सिक्षा प्रवाइड अगर हम करते हैं तो ऐसी सिक्षा जो सभी प्रकार के बालकों को एक साथ एक समान विवार करते हुए दी जाती है ये कहलाती है समावेशी सिक्षा, simple, definition देख लेते हैं समावेशी सिक्षा से तातपर रहे बिना भेदभाव के सभी प्रकार के बालक बालिकाओं को एक साथ सिक्षा प्रवाइट कराना ये समावेशी सिक्षा कहलाती है तो बिना भेदभाव के सभी को सिक्षा प्रवाइट कराने की जो प्रक्रिया है वो समावेशी सिक्षा है जैसा व्यवार जैसा behavior आप class में बच्चों में जो सामाने बच्चे होते हैं ठीक है उनके साथ जैसा व्यवार आप करते हैं ठीक वैसा ही व्यवार अगर आप विकलांग बच्चे के साथ जो class में हैं आपकी प्रतिभाशारी बच्चे के साथ ठीक है जो अलग-अलग प्रका नहीं किया जाएगा यही है समावी चीज सिक्षा और यही है इसका उदेश्य सामाने बालक क्या होते हैं ठीक है आप है मैं हूं ठीक है आपके मेरे जैसे सामाने बालक होंगे जिनमें कोई विकार या दोश नहों ठीक अगर इसको देखें हम आईक्यू के लेबल पर हम 90-10 के बीच में जिनका IQ होता है पढ़ेंगे अलग टॉपिक में सके जो वह समाने बालक होते हैं और दूसरे होते हैं विस्च बालक तो विसस्ट बालकों में क्या आते हैं जो जो भी पृतिभाय बच्चे होंगे या बालक होंगे यानि टेलेंटेड जो child होंगे या मंद बुद्धी बालक देखो हम एक तरीकी से बोल रहे हैं प्रतिवाशाली बोल रहे हैं और साथ में मंद बुद्धी बालक भी बोल रहे हैं समस्यात्मक बालक, स्रजिनसील बालक, शारिरी रूप से पिश्ड़े बालक, मांसिक रूप से पिश्ड़े बालक, इन सभी बच्चों को एक साथ पढ़ाया जाता है समावेसी सिख्षा में, ठीक है, अलग-अलग विहवार नहीं किया जाएगा इनके साथ, अगर कोई हुश प्रदान करना समावेशी सिख्षा कहलाती है, यानि समावेशी सिख्षा में किसी भी बालक के साथ में कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, अभी शिरुवात के तौर पर क्योंकि परिक्षा में समय है आपकी, ठीक है, तो यह हम बेसिक फांडेशन आपकी बना दे र तो पढ़ाई के इस तरवी आपको बहुत अच्छा लगता है, समझ में आता है आपको, जब आप एक सिख्षक के रूप में सरकारी स्कूलों में जाएंगे, या भी इवन प्राइवेट स्कूलों में आप पढ़ाते हैं, तो आपको तब भी आपकी समझ विक्सित होती है, इस से, कि बाल को पर किस तरह से आपको ध्यान देना है, एक एक चाप्टर जो भी हमने इस सूपर टट्री परिक्षा के दौरान पढ़ा है, वो सभी आपको एक सिख्षक को बहतर सिख्षक एक बच्चे के लिए बनाने की कोशिश करता है, कुछ इसके इतिहास पर भी नज आपक शहर है एक थाइलेंड का, यहाँ पर एक सम्मेलन हुआ था, एक समिट हुई थी, जिसको हम जमेशन सम्मेलन बोलते हैं, और इस सम्मेलन का जो मुख्य उद्देश रखा गया था, जो डिफरेंट टाइपस जो चाइल्ड हमने पढ़े हैं, जो बच्चे हैं, सभी प जो पिछले वालक होते हैं, उनकी सिक्षा के उद्दूइशियों का निर्धारन करना, ठीक है, उनके लिए सोचा गया पहली बार, वर्ष 1990 में, जमोशियन सम्मेलन के दोरान, जो थाइलेंड में हुआ था, अगली बार, वर्ष 1994 में, जो सल्मान का शहर है, स्पेन का, यहा इस सम्मेलन का उतेशी भी अगर हम बात करें, तो जो विशिस्ट सेक्षिक अवशक्ता वाले वालक होते हैं, यानि पिछडी विशिस्ट पिछडी या अभी जिनके हमने जिक्री किया है, उन बालकों को सिक्षा सम्मेलन के माध्यम से, सिक्षा में सुलबता और शम्ता का निर्धारान करना, एक तरीके से हर परकार की जो बालक हैं, विशिस्ट सेक्षिक अवशक्ता वाले जो बालक हैं, उनको सिक्षा उपलब्द करवाना, शम्ता के अधार पर उनकी उनमें सिक्षा की शम्ता का विकास करना, एक तरीके से, अगर आप से पूछे कि समावेशी सिक्षा में जो है एक तरीकी से ये निश्चे किया गया था इस सम्मेलन में ठीक है सलमान का सम्मेलन के तहट ये निश्चे भी किया गया कि विशिस्ट सैक्षिक अवशक्ता वालकों को समान्य वालक है उनके साथ ही सिक्षा प्रवाइट की जाएगी कॉंसेप्ट इंग से शुरू हुआ था ठीक है तो समाजिक तौर पर बॉद्धिक शारीरिक सम्वेग आत्मक भावात्मक तथ्यों के अदार पर किसी विशिस्ट बालक के साथ में सैक्षिक स्थर पर सिक्षा में कोई भी भेद्वाव नहीं किया जाएगा यह मोटो धार्ट अधिकम अक्षम ता वालग जिनको पढ़ाने लिखने में दिख्कत होती है वह आते हैं अधिकम अक्षम्ता में टीक्सिर इस तरह यह और। उसके अलावा नशुचित जाती गाति धारम और जाती समाज लिंग वाले बालक जो है वह हैं इसमें शामिल किये गये तो समय वि आपको पढ़ा देंगे इनके प्रकार यह कैसे जनरेट होती है ठीक है इस प्रकार के विकार और जितनी भी मतलब हम बात कर रहे थे शारी रूप से पिष्ड़े बाल को की या अधिकम अक्षम तावाले बाल को की इनको अलग सिक सेपरे टॉपिक में आपको समझाऊंगा तो यह हम CDP यह अभी आपका विषय उसमें आजाएगा तो इसके उद्डेशे पर भी बात कर لेते हैं आगल को को अधिकम अख्शमता को दूर करतÂ है। सीखने की जो प्रडॉलम्स होती हैं गरुंस की वो सममार्ची सिक्श्य में दूर हो जाती है। शारी abandon 6 जो वीकलाम बच्चे हैं उनको पढमें जो प्राद्रॉम हैं जी सिखने में तो वह भी यहां दूर होती है। सभी पिरकार के बाल्गों को को एक साथ पढ़ा सके एक क्लास में माल यह समाने बालक भी विजिस्ट बालक भी है तो दोनों तरह से कैसे एक टीचर ट्रीट करेगा तो एक स्पेशल टीचर उस तरह के होने चाहिए अगर हम बात करें किसकी प्रतियक बालक की शक्तियों का विकाश करना भी किसका मोटो है शारेरिक और मांसिक रूप से पिछले बालकों को भी महतुपूर्ण समझा जाता है और समाने और पिछले बालकों की मध्ये एक तरीके से जो इनिक्वैलिटी हम कह सकते हैं जो पहले से असमानता या दिमाग में बच्चों के बैठता है शुरू से ही वह सारी चीज़े खत करते हैं तो दूसरी क्लास में हम जो है लाइफ इसकल के प्रश्णों को डिसकुस कर लेंगे अभी छोटे-छोटे सेशन ले ताकि आपको जो है बोरिंग फील ना हो इसमें इंट्रस्टिंग वे में आपको समझ में अच्छी से अभी किसी बुक से पढ़ोगे तो आपको बहुत एजीली समझ में आएगा लेकिन बुक में इससे सीज़ी सीज़ी लिखता नहीं है चलो इसको यहीं रहने देते हैं अब नए टॉपिक करेंगे किसी एगले वीडियो में इसके इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू वीडियो को लाइक कर दीजेगा